ncrt page number 225 पर यह जो section 14.3.2 दिया है में division of a polynomial by monomial ओके एक polynomial को अब हम monomial से divide करेंगे correct तो यह आई यह हम आपको सिखाते हैं ठीक है पॉलीनोमिल तो आपको पता है जिसमें देखिए जैसे मान लोगा फिर फिर रिवाइस करा दें तो मान लो 2x ऐसे प्लस टूलिका only two x लिखा इसमें only one term the monomial कहलाएगा यह मो नो मो no Mono monomial okay so monomial है ओके इसी तरीकि से मान इजे टू तू टूम से तरसका हम टू तूम सके लिए हम कान से शब्द यूज करते हैं बाइन ऑन मैं मतलब तू बाइन ओम यह ठीक इसी तरीके से मानने जाए किसी एक्सविशन में थ्री टमसें टू एक्सक्यू प्लस फॉर एक्स प्लस फाइफ तो इसको हम बोलेंगे वन टू थी टूम से तो हम बोलेंगे क्या प्राइट नूमियल ओक इसी तरीके से अगर 3 से जाधा अगर टमस हैं तो आप उसको सिंप्ली पॉली नॉमियल बोल दोगे जैसे की 4x की पार 4 प्लस 5x की पार 3 प्लस 2x और माइनस 7 ओगे तो इसको आप सिंप्ली क्या बोल सकते हो पॉली नॉमियल ओगे अप सुनो मेरी बात ध्यान से एक बाह ब पॉली नॉमियल है लेकिन की इसमें 2 टो टूम्स है 1 2 टूमस पहचानते हो टमस आर सेप्रेटेट बाइप लस एं माइनस यह दिखें प्लस के पहले एक टम लिखा प्लस के बादम लिखा यहां पर देखें प्लस है तो 1 2 3 अपलस है 1 2 2 3 टूटल टूटल त्री टमस टिक अपर वालाभी क्या है मोनोमियल है एक ही टम है अभी तक हमने पड़ा मोनोमियल डिवाइड बाय मोनोमियल नीचे भी मोनोमियल है अब ऐसा नहीं मिलेगा ना अब आपको कुछ ऐसा मिलेगा ऊपर आपको बाइनोमियल शायद दे दे नीचे शायद आपको एक मोनोमियल दे दे ऐसा कुछ आपको मि पॉली्टो मुल ठीक हैं सो यहां पर मैं आपको बताता हूं कि आप perspectives Yogyan इस बार हमें नियुम्रेटर में बच्चों क्या मिलेगा और दिनॉम्रेटर में तो हमें क्या मिलेगा दिनॉम्रेटर में तो हमें क्या मिलेगा दिनॉम्रेटर में चाम्remidee ही मिलेगा तुस टोपिक का नाम क्या है अँस्विजन अपुलिनॉम्रेटर यापको सिखाते है कि पॉलिनॉम्रेटर को हम क्या करेंगे एक मोनोमिल से डिवाइट करेंगे ठीके सुदेंस तो आप अपनी एंसी आटी में पेस नमर टू तू फाइफ पर टॉपिक देख सकते हो उन्हों ने बोला कि डिवाइट माली जी कोशन लेते हैं डिवाइट ट्रीनॉमील 4yq । अलुरस्ट फाइफ वाइट क्यों स्कुराइब गोट फाइफ वाइफ उसक्वाइब य य फाइफ फाइफ व्यास काइबड एसक्वाइबल एन्म य कौकल स्ट हथ्वाइट इवाइफ कैया एफ चुड पाता चल रहा होगा की है क्षट रिनॉमिल है और यending मlot ये मैं आपके रिफेंस के लिए लिए लिख देता हूँ ये मोनोमिल है एक ही टमेंस में अल्वन टू टूरी स्पायल है इस जिए पूर आपका किया है ये पूरा है आपका Credit है नोमीज ट्राइन आम एल जनर्ण भाषा में इसको पॉलीनोमिल भी बोल सकते हैं क्योंकि इसमें ओंली थी टम से तो स्पेशल नाम ट्राइनोमिल इसको दे दिया गया ठेक ना ओके तब एक पॉलीनोमिल को एक मोनोमेल से डिवाइट करना है तो कुछ नहीं करना है सबसे पहले हम क्या करेंगे यह हम फर्स्ट मेथड आपको सिखा रहे हैं क्या है फर्स्ट मेथड इसको करने के दो मेथड होते हैं दोनों आपको सखेंगे फर्स्ट मेथड है common factor method कौन सा method है first method common common factor method okay copy note लगाएंगे first method common factor method अब इसी question को हम आपको second method से करके दिखाएंगे जिसमें हम three parts में इसको split करेंगे बताएंगे प्रशान्नों common factor method में क्या करते हैं हम सबसे पहले यह जो आपको polynomial दिया होगा यहां पर ट्राइनमेल है इसको कॉपी कर लो ठीक तो हमने क्या किया इसको कॉपी किया ठीक सो इसको हमने कॉपी कर लिया इस तरीके इस तरीके से इस तरीके से यहां पर एक इंपोर्टेन बात है क्या बात है इंपोर्टेंट देखे बच्छों इंपोर्टेंट बात यह है कि दिनॉम्नेटर में जो कुछ होता है उसको आपको कैंसल करना ही करना है ठीक, I repeat, दिनॉम्नेटर में जो कुछ लिखा है उसको आपको कैंसल करना ही करना है, देखो यह कोशन थोड़ा सा कॉप्लिकेटेड है, मैं आपको आसान कोशन पहले बताता हो एक सम्झों बच्छों माल लो हमको एक सवाल दिया उस ने कि डिवाइट मेएट इस कोशोन को देखिये पहले प्लीज बिवाईट 2y2 plus y by 2y2 plus 2y divided 2y2 plus 2y by 2y ये question दे दिया उसने ठीक तो हम क्या करेंगे this divided by this तो इसको पहले लिखेंगे numerator में ठीक 2y2 plus 2y divided by 2y अब यहां bracket लगाएंगे ठीक नाम किया है first method का common factor method ओके common factor method में क्या करना है कुछ नहीं करना है हमें simply 2y2 के common 2y2 के factor करने 2 into y2y आता है ना 2y2 को लिखोगे प्लस 2y को आप लिखोगे 2 into y और साथ में टूवन भी कर लो फैक्टर सीखेंगे ना पीछे वन हरेक नमबर का फैक्टर हरेक एक स्वेशन का फैक्टर होता है तो टू आई को टू इन्टू आइं टू वन भी लिख सकते है ठीक अपॉन में टू आए ठीक अभी हम राकेट लगा दीजिए अब वहां पर जगा नहीं तो मैं यहां पर आपको वाले से से मैच करना चाहिए बताता हूं यहां यहां पर यहां यहां पर आइए यह यहां यह पर यह यह यहां आ गया फॉस तो टू इंटू आई चला गया क्या बचेगा वाई प्लस तुन टू आइच लगया क्या बचेका वन ओके एंड हो डिवाइड वाई क्या है टू ए ठीक अब आप देखो तू इन टू आइब होता है क्या टू आइंदा ब्राकेट वाई प्लस वन ओके अपॉन में लिवाई टू यह वाले टू आये वाले टूआ टूआ कैंसलो जाए को ठेक है मैं गया थैडिक है पो उपर से कामन आना चाहिए तो उपर से कॉमन क्या आया देख लो यहां से टू आया यहां से टू आया को अब इसका क्या मतलब है टू आइंटू यहां पर कुछ नहीं इंटू टू आंटू आइंट यहां प्लस वन और हमने छोटी कैंसल और आंसर किया आपका वाइप लस्कों करिए सबी बच्चे इसको कर लीचे करिये फिर मैं आपको इसी में एक कॉंसेट और बताता हूं नोट कर लीचे इसको कर लिया कर लीचे पहले कर लिया चलो अब देखो बच्छो मान लो अब इस कोश्चन को छोड़ा हुआ हमने न देखिए एक तो कोश्चन हमारा था क्या किन इन कोश्चन्स को लिखते भी रहीए साइड में ताकि एंब हमें पता चल लारे तो फ़र्सकू कर लिए ने लिए इसका अन्सराया था riskyतना एक इसका अंसराया देहां देंगे प्लीज तू आई स्क्वार अप्लेस इस बार यहां पे टुए नीडिया वाई दिया अपन में तू हाँ यह कोशन तू आय कर दिया अब अधाय आप कैसे हुआ तो अब सुनिये देहां से मिकपाथ वेरी इंपोर्टेंट प्लीज देखो को शने टू वाइ स्कुर्ण प्लसवा अपन में तू इस इवल्स दू है अन्या फॉल शूदिट बैक रगये ठीक अब दो आइस फ़र विद्विक भी तू यू-टू यूगया प्लस माई को आप वाई निटू-वन लिखोगे तेक है ऑपान में क्या है सब्सक्राइब और नगरे में तenda रिम यह नहीं को सब्सक्राइब अब नी सरे प्रब्लम क्या फॉर्स्स टो टू है लिगन सेक़ेंट टू नहीं है तो यह क्या और जी millor ओर फॉस्ट में टू है से कंट्थ में चू नहीं है फॉस्ट में से कलता कुम ना है और सब्सक्राइब तो जब आपको कोई number common ना मिले या कोई variable common ना मिले तो आप क्या करोगे second time से two common नहीं मिल रहा है तो आप क्या करोगे second time में उसी number से multiply कर दो उसी number से divide कर दो नहीं समझ भाया जा देखो मैं आपको बताता हूँ तो जैसे वाई लिखा हुआ है ठीक तो य के पास के टू नहीं है यहां पर टू आ लिखा होता वाई की जगहां लिकाई तो आपको नहीं तो हम क्या करेंगे ध्यान देगे करेंगे समझो जरा वाई को हम क्या करेंगे ध्यान बच्छे इसको टू से multiply करेंगे टू से करेंगे डिवाइट ओके ध्यां दीजेगा, 2 से multiply करेंगे और 2 से करेंगे क्या? Divide, correct? Please इसवाद का आपको ध्यां देना ही देना है, क्यों सर, ऐसा क्यों कर रहे हो हैं? ऐसा हम अपना काम मनाने के लेँ कर रहे हैं, थाकि y के आगे क्या आजाएं? टू आजाए और हम टू को अराम से कॉमन ले लें ठीक सुनों बच्चों बुलेंगे सर ऐसे क्यों लिख दिया बच्चों ऐसे इसले लिख दिया वापस टू से टू अगर काट देंगे तो वाई ही तो आ जाएगा यानि के मैक्स में वाई को लिखने का एक और तरीका है क्या वाई को एक और लिखने का तरीका है कि वाई को कर दो टू से मृटिप्लाइए और टू से कर दो डिवाईट तो ज़रूद पढ़ने पर जो नमबर आपको ना मिल रहा हो उस नमबर से उस वे डिद्य कर दो साथ ने मढिब लेके साथ दिवाइड भी आपको करना है ऑग् आपको टेंग्चन यहाँ पर नहीं लेनी है उके सोफ द्हान ने कि तूंहाद कोस्क्त लिखा प्लस य को लिखा वाइब भी पयाई रहने दिया क्यूंकि फर्स टम में टू है सट में 2 नहीं आपको कै가정을ना है ध्याद से रहा अब इससे क्या फायदा है वो फायदा आपको देख रहा है बच्छो जहांतरा चेक करिए एक बात और बताना चाहता हूं क्या की वाय अपॉल टू का क्या मतलब होता है थोड़ा ध्यान देंगे बेसिक स्नी क्लियर होते ना बच्छो के टाइम तो बटा लगे गए गए तू यह वाय इंटू वन बाई टू पता है जिसको नहीं पता देख लें वाय बाई टू कम अथलो था वाय इंटू वन बाई टू क्य ठीक तो आपने क्या किए में में 3 से मृटिप्लाई कैंट यह सब्भाइद तोस जेडि इसको क्या लिख हो गी इसको लिखोगे भाय इंटू वाय इंटू वन बाई फ्री ऐसे भी लिख सकते हैं जो अपॉन में 3 बसता इसको इंटू में 1 by 3 करके लिखते हैं ठीक वोई पूछे का क्यों किया बोल दिना 3 से 3 कैंसल होगा वाई इंटू वापस वाई आ जाएगा तो बस यह वाई को लिखने का तरीका है 3 किसी ने इसको 5 से मल्टिप्लाई किया वाई को और 5 से डिवाइट किया तो इसको क्या लिख होगे 5 इंटू वाई इंटू अपॉन में जो फाइब इसको इंटू में 1 by 5 करके हम लिखेंगे ओके करेक्ट सो आई तिंग आपको समझ में हाया होगा तो यहां पर देखिए यह में वाई था यॉसे मिल्टिप्लाई किया और तो से किया डिवाईट और अपॉन में जो म है इसको कह अनुनित पाले चाईकौ अब इससे यह फायदा है है फर्स्सनम में तू सेकंप मैं भी तू तू आगया कॉमन इंटू फर्स तू में य् जिकर और राखन आगया कॉमन अब देखो फॉस्टम चाय ओच्छा वाई अच्छा शीक प्लस से इक अब अब चैन्ड वेरा चला गया वन पहर च्छला गया वान पांट बचा वनपां देंगे टू इंटो आई होता है टू आइं इन दा ब्रैकेट वाई प्लस अपॉन टू वाई प्लस वन अपॉन टू अपॉन टू अब यह टू आए और ब्रैकेट के बीच में कुछ नहीं यह एने के मिल्टिप्लाइइ सो 2 वैसे 2 आज जाएगा एंसल हो जाएगा और अंसर है आएगा आपका y-bas-1a1 2 वाई-1 यह आपका आनसर है सो इसकुषिण का अंसर क्या है इसकूषिं का आंसर है यह सब सर क्यों लिख रहे हो क्योंकि अभी हम जब आपको सेकेंड मैथड सब सेक्ट एंग उड़िए तो इसकोशन को सेकेंड मैथड से इस आपको दिखाएं आप मिस्टेक क्या करते हो नोट करो नोट करो फिर मैं आपकी मिस्टेक बताता हूं कि आप मिस्टेक्स क्या करते हैं लोट करिये प्लीज लिए चलो अब अपनी मिस्टेक्स देखिए स्टुडेंट्स आप क्या करते हैं इक्जाम में गलती से बार बार समझाने के बावजूद भी बच्चे क्या गलती करते हैं उसको देखिए और यह सीनर क्लास के बच्चे भी मिस्टेक करते हैं 910 कि क्या मिस्टेक करते हैं जैसे कोशन दिया उसने तू नहीं इसको नहीं इसको लो टू आई स्कूर अपलस वाई अपॉन टू आया आप क्या गरते हो देखते ही आप यहां टू देखते हो यहां टू अटू गैंसल कर रॉंग गलत नो यहां पे बच्चो प्लस लगा हुआ है थे गहां यानिक यह जो पूरी कॉंटिटी इस ओल कॉंटिट इस जिवाइड इट वाई आपने तो के वाल इसको सोचा कि इसको तो यह से दिवाइड के रहे ना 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 इस ब्लस दिस दिवाइड वाई टू ए तो यह डरेकली टू से टू कैंसल आप नहीं कर सकते हो डरेकली नो विलत रॉंग ओके उपर से कॉमन फेक्टर लेके तब आप इस टू आइको काट ओगे ठीक एस बैकेट में से टू आ क अब इसा इसा कुछ आंसर आरे बिल्कुल रॉंग है आंसर तो क्या था वाइब लस अपन टू अचा कुछ लोग इसको से काट देते हैं फिर बताएंगे सर्वाइड बच रहा है रॉंग ऐसे नहीं होता है आपको क्या करना है पूरा प्रासस फॉलो करना है जैसे हमने किय circulation काया देखिए थो वाइए स्वयर प्लस वाएब अपन में टू है तौअए वाी इसको अब होगे दू धूइनटु आ रज KPai rotary किया Woah अगर 2 से डिवाइड किया था वाय में जिसकी वज़े से वाइन 2 अपॉन 2 लिखा था अपॉन में 2 आए अब देगो यहां पर 2 आए और यह वाला 2 आए क्या आप अब गते का जाके तो अंसर वाइप लगाइगा एक तिर्ग टुप सकते थे जब ऐसे लिखा होता है जब बीच में प्लस माइनस ना होता तो क्या होता अगर अगर इसा होता है प्लस की जगा गर इंटू होता ना बचो मल्डिप्लाइए अगर होता तब आप काट सकते हो कोई दिक्कत निए तब आप टू को टू से काट दो वाई को वाई से लेकिन अगर यहां पर प्लस या माइनस है तो आप डिरेक्ली नहीं काट सकते हो जाद रखना दीरे-दीरे आ और पता चलेगा करेक्ट यह अपनी मिस्टेक को बच्चों प्लीज नोट कर लीचे आप यह में स्टेक करते हैं नोट करिए अ नोट कर लिया चलो अब आते हम अपने कोश्चन पर वापस करेक्ट जो कोश्चन हमने याँ छोड़ रखा था वहां पर हम वापस आते हैं ठीक है चली यहां पर आजाई यह स्टुडेंट फोर वाई क्यू प्लस फाई वाई स्कॉर प्लस इक्स वाई अपन टू आ है ठीक ना ओके अब देखते हैं इसके फेक्टर करके क्या होता है ध्यान दे डिनॉम्नेटर में टू आए यहां से टू आए यहां से टू आए यहां से टू आए यहां से टू आए तो कॉमन आना चाहिए वाई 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 तो सब में दिख रहा है यहां से टू कॉमन नहीं आएगा नहीं आएगा इतना तो आप समझदार हो भाई फोर को टू को टूँ लिखोगे six equal to 3 यहां से टू यहां से टूप फाइफ को क्या लिखो गए तो यहां टूने तो बनाना पड़ेगा किया करेंगे बताते हैं देखें यह जो फाइब be a square इस्थ इसको आप क्या लिखो के पता है कुछ नहीं करना इस्को आप उठा कि fulfill कर दो को और तूसे कर दो डिभाइड कर दो न fulfilled tam 2 बनाना एब को तो फ़ाम काटना नहीं हुआ थो हम 5y2 को ऐसा भी लिख सकते हैं क्या टू से मल्टीप्लाई और तू से डिवाइड करके ठीक अपना काम बनाने के लिए क्योंकि 5y2 आजाएगा तो तू हम कॉमन लें आपको बताते हैं लोगे परच्छान हो यह देखें यहां पे आप इसको क्या करोंगे बच्छो टू दो य इंटू इंटू 5 बेट टू ऐसे भी आप सको लिख सकते हों गरेक्ट और वाइज को क्या लिखोगे वाइं टू यह लिच यह लट टू कपी कर लिया वाइसको लिए और फ़ाइब अपान टू बचा क्या भाई फाइब और नू टू तो एसे भी आप सकते हो ठीक त प्रवाइद कुपको 4 को क्या लिखा तू इंटू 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 वाइद कुपको वाइद या प्लस 5y-square को क्या लिखा 5y-square का फार्म यह लिख लिए पूरा लिखके मैंने आपको साइड में दिखा ऐसी लिए ठीक 5y-square को क्या लिखा तू इंटू वाइद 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 इंटू 5 by 2 यह लिख दिया चेक कर लोग चो टू से 2 कैंसल लोगा वाई इंटू आइवाइद सब्सक्राइद वाइद वाइद आ पस आ जाएगा बट हमें इसको इसको इसा लिखना तिक प्लस 6 5 2 2 6 4 2 2 3 और इंटू में वाई ठीक अब अपन में क्या करेंगे डू एलिखी अब कुछ बच्चे क्या करेंगे उठागे टू को कहीं टू से कैंसल कर देंगे रॉंग जब तक आप ऊपर से कॉमन नहीं लोगे तब तक आप कैंसल नहीं कर सकते हूं ठीक ना ऊपर से जब 1 2 ट्री टोटल ट्री टम में फर्स्टम सेकेंड टम थर्टम जब तीनो टम में से कोई नंबर कॉमन आएगा तभी वो नीचे वाले नंबर को काट सकता है ठीक है ठीक है सुडेंस इतना कॉपी करिए मुझे थोड़ी से जगा चाहिए होगी प्लीज कॉपी कर लिए चे कॉप कि उसके बात और लेना की ओमर्ण डो नीचे लिखा हुआ कॉमन लिया जाता है तो आग्या वाइच यहां पर यहैं और यहां पर वी वाई है और यहां पर वीवाय तो प्ला उन्टू है कुझotal पलकर नहीं छंट पलस यह वाला प्लस कॉपी किया है सकेंड टम में अप्लस यहाल अप्लस कॉपी किया टू इंट वाई चला गया क्या बचा शी तो यहां पे थर्ल टम में बचा शी और होल डिवाइड बाई क्या है टू आए ठीक यह ओडिया आपके ना शोडेंस यहां पर देखी लास अपे करता हूं यह टू इंट वाइट आए थो यह नहीं दो आप इन देखे अपने कि यह वाला टू आपके यह एवाला तो एसे रहा है का यह नगी यहाँ वाइगा टू आए स्कुर्ण यह जो निगी यह वाइगा टू आए डू इसको फाइब बाइट टू इंटू ए निए फाइब टू य थी आप इसको लिख सकते हो तो फाइब बाइट वाइब प्लस थी तो प्लस ट्री एंड इस वोल तिंग इस दिवाइड दू आए टू आए ओके अब ध्यान देशो ये ब्रैकेट के आगे जो कुछ भी आता सको उठाकर से काट देंगे इसका मतलब बाइट वाय इंटू इस ब्रैकेट तो यह दिखिया अगया रहा जब कॉमन आज ता उठाकर नीचा एलसे काट देते हैं ठीक सो तू आई से टू कट आवाय सबया क्या बच्छा टू आइस स्कार ब्रैकेट में अपलस फाइब सो आप अपनी NCIT बुक से आंसर मैच कर सकते हैं 2Y स्कार प्लस 5 बाइट 2Y और प्लस 3 ओके सुटें से यह देखिये इस तरीके से ब्रैकेट लगाने की अपकोई जरुवत नहीं है तो यह आपका फाइनल आंसर इस तरीके से आ अगया अब इस कोशन को और यह जो कोशन किया है इस कोशन को ठीक इसको मैं आपको सेकेंड मैथट से सिखाऊंगा ठीक है तो आई यह हम इसके आल्टरनेट मैथट सीखते हैं तो ध्यान रखिएगा यहां पर अभी हमने इसको ठाके से डिवाइड लगाया तो कितना है हमार पास यह आंसर आया है नोट कर लेते हैं सबके आंसर है ना देखते हैं फिर से वहीं आंसर आ रहा है सेकेंड मैथट से या नहीं सब्सक्राइब कर लिए नोट कर लीचे कर लिया है ठीक है आपकी बुक में यह बोल रहे हैं कि अल्टरनेटिव मैठ तर्ट के अलावा कौन सा मेठोड इसको मैं इसको मैं पता है क्या बोलता हूं इसको नाम नहीं लेकिन बोलता स्विट्टिंग ठीक इस ब्रेक द पार्ट या श। आप डाटाय से करके बोल देता हूं उना है याई है और आगे था इसको मैं बोलता हो इस प्रेग नाम नहीं इसका कोई टेक्निकल नहीं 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 इस से थोड़ा फिला थैसलिस के नाम लगने मैं अशेवसरे अब दीको जरा क्या करते है समय इसमें हम नूमरेटर में कॉपी करते हैं जो हमें पॉलीनोमिल दि यह देखिए यह 4 y q a plus 5 y square a plus 6 y bracket लगाते हैं हम यहाँ पर और upon में यहने के whole divided by नीचे जो monomail लिखा होता सको हम लिख देते हैं ठीक यह ऐसे कर देते हैं ठीक अब देखें अब हम क्या करते हैं बच्छो इसको जितने भी टम्स होते हैं उतने पार्ट्समें स्प्रेट कर देते हैं सबस्वाइब बच्छो पहले आपको छोटी क्लास में लेचलता हूं चोटी क्लासे में हम क्या करते थे मैं आपको याद दिलाऊं मान लोग कहीं रिख आव फैफ प्लस टैव बाइभ टू ये पता है इसका हां अतलब होता था हम यहांथ टन कर देंचे लो ठीक है एचा क्या है5 ज्रीक Normally तो YouTube मिस्ट्टेक करेंगे यह जहता है रगी निक हाटने टो रोंग है यह समेन तरीन ने है अगर प्लैस यह मैनस और नहीं सकते हो आप छोटी डोल्स तेन गृशन हो सबस्तव करद थे अ पटाइं इसका मेनीगा सब्सक्राणियों चलिक stip threat अगर आपको भरोसा नहीं है तो आप इसको रीचेक कर फक्ते हैं तू और टू का एल से ना जाता था था टू याद है फिर टू को उठाके कि टू से इवाइट करेंगे कि टू अएका वन वन को टैन से मिलेक गए लेकर लेकाना आता है लेकि लूच इंटु को ठाके टूसे सब्सक्राइब लगा दिया, ठीक है, सुनो, अब आप काट सकते हो, 2, 1s are 2, 2, 5s are 10, अब आप कट कर सकते हो, लेकिन आप directly cut नहीं कर सकते हो, अगर आपने directly cut कर दिया होता, तो सोचो, इसका मतलब आपने 2 से 10 को तो काट दिया, 2 ही खतम हो गया, 7 को 2 तो मिलनी पाएगा, अगर आप ऐसा करो से वापस कितना आपना, 2, 2 को 1 से डिवाइड लगाता आता, 2, 2, 5, 10 और प्लस, 2 को 2 से डिवाइड लगाता, 1 आता, 7, 7 वापस अतना आता, ठीक है, अब ज्यादा आपको टेंशन नहीं लेना है, मैं आपको एक दू प्राक्टिस कर आता हूँ, और फिर मैं आपको बताता करोगे, 7 के नीचे 3 दोगे, फिर यहां माइनस लगा है, तो यहां माइनस दोगे, 15 by 3 दोगे, और प्लस, 3 by 3 दोगे, समझ गए, क्योंकि वापस अल्सियम लोगे तो इतना ही आ जाएगा, भाई 3 के लसम 3 होगा पटा, उन्यूरेटर में 7 इंटो 1, माइनस 15 इंटो 1, प्ल सब्सक्राइब करें, तो यहां टोटल 4 पार्ट्स होते, 4 तम्स होते तो 4 पार्ट्स में स्प्रेट करके, ब्रेक करके तब हम काटते, अब आपको काटना हो, काट दो, ठीक, 3 दो 3, 3 अप कट जाएगा, ठीक, 3 दो 15, 3 दो यहां जाएगा, 7 by 3, minus 5, plus 3 से 3 कटना, 1, 1, 1, 1, 1 तो अब इसको solve करना हो, तो lgm, lgm लेकर वैसे solve करेंगे, जैसे करते थे, वो सब छोड़ो, हम आपको यह सिखाना चाते थे, कि इसको हम 3 पार्ट्स में, 2 पार्ट्स में, 4 पार्ट्स में, break कर लेते हैं, या split कर लेते हैं, उसके बाद हम काटते हैं, डायरेक्ट हम नहीं काटते हैं, ठीक ना, चलो, अब देखो जरा, अगर यह आप सीख चुके हो, क्या आप 2 से उठाके 4 को काट दोगे, नो, 2 से उठाके 6 को काट होगे, नो, वाइस उठाके वाइको, नो, पहले क्या करेंगे, इसको 3 पार्ट्स में, split करेंगे, मतलब, 4 Y क्यूब लिखेंगे, और 4 Y क्यूब के नीचे 2 Y देंगे, फिर यह वाला, प्लस कॉपी करेंगे, अगर यहाँ माइनस होता है तो माइनस कॉपी कर लेते, अब 5Y स्कวाइर, अप on me 2 Y देंगे, अब यहाँ पर प्लस है, तो प्लस कॉपी कर लेंगे, यहां 6 Y है, तो 6 Y भी कर लेंगे अबान में टू है यह लिजे अप काटना हो तो काट अब तो टो, ठीक है, अब कुछ नहीं करना है अब आप इसको सिंपली सॉल्फ कर दीचे जैसे आप करते हो इसको ये कलग कोशन बन गया ये कलग कोशन बन गया ये कलग कोशन बन गया होना मोनोमिल डिवाइद बैम मोनोमिल मौनोमिल बाई मोलो मेल ओके तो आये इसको शाल्फ करते हैं 4 को क्या लिखोगे, 2 x 2, 2 y cube को क्या लिखोगे, yeah, y x 3 y upon me, 2 y को क्या लिखोगे, 2 x y, ok? So, plus, 5 y square को क्या लिखोगे, 5 x 2 y upon 2 y को लिखोगे, 2 x 2 y, और plus, 6 y को लिखोगे, 2 x 3 x y upon, 2 y को 2 x 2 y, ये लिचे. चेक, अब आप इसको solve करेंगे, देखिजे, 2 से 2 cut गया, वाई से वाई कट गया यहां देखिए बच्छों वाई से वाई कट गया ठीक टू से टू गया वाई से वाई गया अब क्या क्या बचा वह आप लिखते चले जाएं फर्स्टम में क्या बचा टू इंटू वाई इंटू वाई ओके सो टू इंटू वाई इंटू वाई प्लस यह वाला प्लस कॉपी किया second time में 5 upon में 2 बचा और 7 ने क्या बचा इंटू में y तो 5 by 2 इंटू में y और प्लस यह वाला प्लस कॉपी किया 3rd time में क्या बचा 3 only 3 बस तो only 3 अब इसका answer आप देख सकते हैं 2 into y into y 2 तो ऐसे रहेगा y into y y square तो answer हो गया 2 y square प्लस 5 by 2 into y यह निए 5 by 2y तो 5 by 2y प्लस last में 3 अब सुनो बच्चो जितना answer पहले आ रहा था उतना अभी भी आ रहा है 2y square प्लस 5 by 2y plus 3 ओके सुनो अब शायद आपको याद आया होगा कि जब हमने common factor method किया था फस्वाला तब हमने 5 में नीचे 2 से divide क्यों y square को हमने क्या लिखा था इसको 2 से multiply किया था और 2 से किया था डिवाइट फिर इसको हमने लिखा था टू इंटू y square इंटू में 5 by 2 क्योंकि पता है मेरे दिमाग में चल रहा था कि जब मैं इसको ब्रेक दपार्ट्स या स्प्रेटिंग वाले method से करूंगा इसको थ्री पार्स में ब्रेक करूंगा तो 5 के नीचे 2 आएगा और 5 को 2 काट नहीं पाएगा याने कि 5 के नीचे क्या आना चाहिए टू इसले 2 से multiply 2 से divide आप ये सोच लो और चाहे आप ये सोचलो की 2i को हटाना था denominator में से िहां से 2i येहां से 2i default अचाहिए था लेकिन बता है common factor method first वाला वह बहुत अच्छा method होता है क्योंकि करते हम यह हैं कि ऊपर से common factor निकालते हैं और नीच वाले को cut करने कोशिश करते हैं ठीक दिरे दिरे आएगा परिशान मतों question की practice करोगे तभी समन्द में आएगा ठीक चलिए नोट करिए तोट कर लीचे कर लिया चलो अब देखिए बच्छों हम आपको यह दोनों कोशन भी करके दिखा देते हैं यहां से ठीक है तो आप satisfy हो जाओगी पूरी चरीके से सिकंड में अने यह वाले कोशन को देखिए सिकंड में तरट से क्या था डिवाइट टू आए स्क्वार अप्लस टू आए बाए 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 टू अब बताव चो क्या टू से टू काट दोगे वाइस हाई नहीं जब तक सबbrook सेट में करेंगे क्यूंकि टू पार्ट से टोटल कवांन तो ओकैंटू टम से सोके लिखांक इसको व्म प्लॉन की सब्सक्राइग क्यों सब्सक्राइब cał'नि के सब्सक्राइब चसम्दाइग सब्सक्राइब यह देंगेल ठीक लो न estásघ섯 ना अब आप देख सकते हो कर रते हैं क्या पषुंप सकते इसी तरहीं सो सकते हैं कि इतना राहा है वाट टुन सकते के इसे स्ट की इतना राहाSpbirds वन ओके चलिए कोशन नमेर 2 गर्गे मैं आपको दिखाता हूं ठीक कोशन नमबर 2 मैं आपको करके दिखाता हूं ओके सुब और अल्टरनेटिव मेथोड से हम आपको क्या कर दिखात है कोशन नमबर 2 अरिक क्या है तो को आपके पास द्युण स्व solamente है ऑक अपन क्या है थीजे फर्ग शोय दो है और अलट शाट दो है नो सर्वाوع मैं आपको यह करेंगे डूछ स्क्राइब ओके और अपॉन में जाएगा टू है इसके नीचे भी टू आइस फार के नीचे भी टू आइको दो अप्लस लगाओ और फिर वाई के नीचे किसको दे दोगे टू आइको ठीक अब आप नेक्स स्टेप में क्या गरेंगे बच्छों कर टू आइस को लिखा टू इंटू यंटू य अपन में टू आइको लिखा टू टू इंटू आए और प्लस देखो यह वाई है वाई के फैक्टर वाई इंटू नहीं वन हो जाएगा भाई किसी भी वेरेबल में आप वन से में टिप्लाइए कर सकते हो वन हर एक वैरेबल का फैक्टर होता है तो य क सब्सक्राइब यहां बचा वाय कटा वन अपॉन में यह लीजिए तो यह प्लस वन बैट टू आ रहा था यह प्लस वन बैट टू आ रहा था था थे तो इस तरीके से आपका अंसर आता है ओके सुड़िंस